नमस्कार मैं पंकज दुवे और आप देख रहे हैं सागर टाइमस नीजी सागर संभाग से पूरे बुंदेल खंड साइद देश विदेश की ताजा तरीन खबर है और उनके पीछे का सच पूरी सठीकता एवं निर्वता के साथ देखने के लिए इस चैनल को अधिक से अधिक लाइड शेयर एवं सब्सक्राइब जरूर करें आई ये देखते हैं ब्रेकिंग नीजी नमस्कार बड़ी कबर नकल कर आ रही है सागर जिले से जी हैं सागर जिले में लागडाउन को लेकर कोरोना करफ्य को लेकर बड़ी कबर नकल कर आई है अब जो है सागर में कोरोना करफ्य को 31 माई सोबह 6 बजे तक बड़ा दिया गया जी हाँ 31 माई सोबह 6 बजे तक जारी रहेगा कोरोना करफ्य दो घंटे कुली रहेंगी सबजीवा पलमंडी जरूरी सामगरी की भी होम डिलेवरी की जा सकेगी बहुत बड़ी खबा सागर से नकल कर आ रही है सागर में बड़ती कोरोना संकमर की रूप ठाम के लिए जिला दंडा दिकारी कलेक्टर दीपक सिंग्ड है सनिवार को जिले में एक बार फिर कोरोना करफ्य बढ़ाने का आदेश जारी कर दिया है जी हाँ अब 31 माई की सुबह 6 वजे तक जिले में कोरोना करफ्य लागू रहेगा करफ्य के दौरान एक चुप किराय दुकांदार हॉम डिलेवरी कर सकेंगे इसके लिए उन्हें डिलेवरी बवाय की जानकारी संबन्द थाने में देना अनवारी होगा साथ योगत ब्लेक्ति की कोरोना जाच कराना भी जरूरी होगा इसके अलावा डिलेवरी का चार्ज 20 रुपे बसूल सकेंगे इसके अलावा होटल रेस्टोरेंट टिपन सेंटर हॉम डिलेवरी कर सकेंगे करफ्य के दौरान सागर नगरी चेतरवे डिन्सी भी दिन्द्यार नगर इस्टित केंद्री विद्यारा करमाग दो के सामने वाले मैदान खुराई रोड इस्टित गल्ला मंडी के मैदान नमर दू में सबजी वा फल मंडी दो गंटे सुबह साथ से नो बजे तक खुलेगी इस दौरान थोग विक्रिता के बल खुद्रा फल्वा सबजी बेचने वालों को विक्री कर्श रखेंगी हम आपको बता दें कि पिछले चौदा जिन में सागर में 2926 कॉरोना मरीज मिले है सागर में कॉरोना संक्वर्ण की रप्तार रुकने का नाम नहीं ले रही है मिछले चौदा जिनों का रिकॉर्ड अगर दिखा जाए तो 2926 नए संक्रमत मरीज मिले है इस प्रकार आब तक जिले में 14,646 मरीज जो है सागर में मिल चुकी है लेकिन हम फिर कहेंगे सासन पर सासन को उस गरीब और मध्यम बर्ग पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि इस लोगडाउन कोरोना कर्फ्य में उसकी पूरी तरह से कबर तूट गई है और अगर 31 माई तक ये जारी रहेगा तो क्या हाल होगा इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है अब बहुत बड़ी खबर निकल कर आई है सागर में कोरोना कर्फ्य 31 माई तक बड़ दिया गया है